हेलो दोस्तों, मेरा नाम कृतिक कुमार मकवाना और आप देख रहे हो KK mechanical Guru YouTube channel. दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज का टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, नॉलेजेबल टॉपिक है। जितने भी मेरे भाई लोग MechanicalEngineer हो, कॉल मैकेनिकल की जॉब कर रहे हो, अगर वो एक क्वालिटी इंजीनियर है और प्रोडक्शन इंजीनियर है तो उसके लिए बहुत ही बेनिफिट टॉपिक है। मैं इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से कवर करने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, कोई भी वीडियो का मिस मत करना। बहुत ही अच्छे से मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अगर फिर भी आपको समझ नहीं आता प्लीज़ कमेंट जरूर करना। और भी अच्छे वीडियो इस टाइप के देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को Subscribe जरूर करना। Subscribe करने के लिए लाल बटन पर क्लिक कीजिए दोस्तों और नोटिफिकेशन क्लिक पे जरूर करना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको तुरंत तुरंत नोटिफिकेशन आइए। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू में मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, पूरा का पूरा वीडियो जरूर देखना ताकि आपको कोई भी मिस ना हो दोस्तों। और इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, अगर आप MechanicalEngineer हो, कौन से डिपार्टमेंट को आपको जॉब के लिए डिपार्टमेंट चूज करना चाहते हो दोस्तों, अगर कंफ्यूज हो तो वीडियो जाकर जरूर देखना। मैं आपको आई बटन पर भी दे दूंगा उसकी लिंक और डिस्क्रिप्शन में भी देख लूंगा, वो वीडियो जरूर देखना ताकि आपको ईजिली पता चल जाए कि आपको कौन सा डिपार्टमेंट चूज करना है अगर आप इंटरव्यू देने चाहते हो। चलो दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। जैसे कि आप दोस्तों स्क्रीन पे देख सकते हो, आज हम इस वीडियो में क्या कवर करने वाले हैं मैं आपको बताता हूं। पहला हम जो कवर करने वाले हैं, what are the seven Q C tool, seven Q C tools क्या होते हैं। फिर हम जानेंगे seven QC tools की लिस्ट जानेंगे जो quality tool के नाम से भी जाना जाता है। फिर हम जानेंगे why do we need seven Q C tool, seven Q C tool की जरूरत क्यों होती है वो भी हम जानेंगे, और सेवन QC tool के बेनिफिट क्या है वो भी हम जानेंगे, और कुछ नए टूल ऐड हुए सेवन क्यूसी में लास्ट में, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। लास्ट में जो है सेवन क्यूसी के टूल के नए वर्ड्स क्या है। तो हम जानते हैं सेवन QC tool होता क्या है दोस्तों। Seven Q C tools, the seven Q C tools are simple graphic and statistical tools but very powerful in solving quality problem and process improvement. दोस्तों ये वाला टूल्स क्या होता है, जो भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, क्वालिटी वाले डिपार्टमेंट होते हैं, उनको प्रॉब्लम सॉल्विंग, जो भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए जो भी ये टूल्स यूज करते हो, सेवन QC tool use करते हैं, इसको ईजिली आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। या कोई भी प्रॉब्लम हो, उसको प्रोसेस की प्रॉब्लम हो या क्वालिटी प्रॉब्लम हो, उसको सॉल्व करने के लिए सिंपल भाषा में बोले अगर प्रॉब्लम सॉल्व करनी है तो क्वालिटी वाले सेवन QC tool का यूज करते हैं, इजीली आपको यूज हो जाता है। तो दूसरा पॉइंट क्या है, this statistical tools are very easy to understand and can be implement without any complex analytical complex and skill. दोस्तों ये वाला टूल इतना ईजी है कि आपको इसमें स्किल की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप इजीली आपको देखोगे और इजीली आपको इंप्लीमेंट कर सकते हो। फिर जो लास्ट पॉइंट है, the seven Q C tool of quality are generally used by the quality control and quality assurance engineer to solve the product and process related quality issue on daily, weekly और monthly basis to reduce Elimination and non use valued activity like product rework, repair and rejection. दोस्तों इसमें जो बताया गया है कि जो सेवन क्यूसी टूल है ओनली क्वालिटी डिपार्टमेंट यूज़ कर सकता है, उन्हीं को अथॉरिटी है ये यूज़ करने के लिए, क्योंकि इसमें जो भी प्रोसेस रिलेटेड और प्रोडक्ट्स और डिफेक्ट आते हैं वो क्वालिटी के डिपार्टमेंट ही कंट्रोल करता है। तो एक उनके लिए बेस्ट टूल है उस कंट्रोल करने के लिए। कुछ भी हो सकता है आपका दोस्तों, वो रिवर्क हो सकता है, रिपेयर हो सकता है और रिजेक्शन हो सकता है। दोस्तों कोई भी कंपनी है उसमें रिवर्क भी होता है, रिजेक्शन भी होता है, रिपेयर होता है। तो उसको डेटा कलेक्ट करने के बाद seven Q C tool use के से उसको हम जान सकते हैं कि इतना रिजेक्शन क्यों हो रहा है, इतना रिवर्क क्यों हो रहा है। तो बेस्ट टूल है ये, इसको यूज़ करता जाता है क्वालिटी डिपार्टमेंट के बारे जो क्यू ए और क्यूसी। दोस्तों अगर दोस्तों क्यू और क्यूसी का आपको डिफरेंस जानना है तो मैंने एक वीडियो दे बना रखा है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके उसको देख लीजिए क्यू और क्यूसी में डिफरेंस क्या होता है दोस्तों। फिर हम जानते हैं दोस्तों seven Q C tools list. दोस्तों ये सेवन क्यूसी टूल्स है क्या, तो मैंने दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हो सेवन क्यूसी टूल्स के मैंने नाम दे रखे हैं। तो पहला है वो चेक शीट दोस्तों, चेक शीट, फिर आता है fishbone diagram, histogram diagram, Pareto chart, control chart, scattering diagram and stratification diagram. दोस्तों ये सेवन के सेवन जो टूल्स है प्रॉब्लम सॉल्विंग, क्वालिटी और डिफेक्ट्स और जो भी एरिया है क्वालिटी डिपार्टमेंट यूज़ करता है quality tools to solve the problem दोस्तों। तो हम अब हम एक एक करके ये सारे मैं इजीली आपको बताने वाला हूँ और इसको अच्छे से आपको समझाने भी वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों पहला जो हमारा टूल है वो है चेक शीट। दोस्तों चेक शीट, दोस्तों इसमें चेक शीट का मतलब क्या बताया हो, देखो the check sheet is used for collecting, recording and analysis of the data. Data is an important activity in the problem solving process as the provided as a basic further action. Data may be numerical, observe and problem. दोस्तों चेक शीट से क्या मतलब, दोस्तों एक चेक शीट एक डॉक्यूमेंट है, उस डॉक्यूमेंट के आधार से अभी इसमें क्या डेटा हम कलेक्शन करते हैं। पहले डेटा एक ऐसा चीज़ है, अगर आप किसी भी चीज़ का डेटा निकालो तो आप उसको ईजिली उसको डेटा को अपने कन्वर्ट करके ईजिली आपको उसको सोल्व कर सकते हो। जैसे कि मैंने एक एग्जाम्पल आपको दे रखा है, आप देख सकते हो मैंने एक चेक शीट का डेटा यहाँ दे रखा है। कोई भी एक कंपनी है, उस कंपनी में मैंने एक रिजेक्शन का एक डेटा बना हुआ दोस्तों। जैसे आप देख सकते हो रिजेक्शन में डेटा, रिजेक्शन में जो डेटा होता है उसमें डिफेक्ट्स आते हैं। डिफेक्ट्स में वन टू फाइव में डिफेक्ट दे रखे हैं, ब्लो होल हो गया, नॉन फिलिंग हो गया, कैचिंग हो गया, कार्बन हो गया, क्रैक हो गया। दोस्तों ये सारे डिफेक्ट दे रखे हैं मैंने one two three four five six seven ये मैंने डेज दे रखे हैं। सात दिन का मैंने पूरा डेटा निकाला है। जो पहले दिन में कितना आया, पंद्रह होल आया, फिर दो तारीख को बारह होल आया, तीन तारीख को दस, तो टोटल सेवेंटी नाइन आया। उस इस हिसाब से हम डिफेक्ट से कितना भी डेटा है उस डेटा को कलेक्ट करते हैं और इसमें सबसे ज़्यादा होता है जैसे कि यहाँ पर सेवेंटी नाइन, जो सबसे ज़्यादा रिजेक्शन किसकी वजह से हो रहा है, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो ब्लो होल, इसकी वजह से कुछ ज़्यादा डिफेक्ट हो रहा है। तो हम पहले क्या करेंगे, ब्लो होल आता क्या, तो उससे हम जाने के पहले इस चेकशीट से हमें इजीली पता चल जाएगा कि सबसे ज़्यादा डिफेक्ट क्या आ रहा है। तो हमें पहले ये हमें पता चल जाएगा तो हमें किस पे वर्कआउट करना है। तो क्वालिटी इंजीनियर होता है तो उसको ईजिली पता चल जाता है कि मुझे इस पर वर्कआउट करना है, ताकि उसको ईजिली उसको डेटा मिल जाए। तो उसको सबसे पहले इंपॉर्टेंट चेकशीट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर दोस्तों उसके बाद आता है फिश बोन डायग्राम। दोस्तों फिश बोन डायग्राम क्या होता है? Fish bone diagram is also called a cause and effect diagram and इसे इशिकावा डायग्राम। दोस्तों इसको हम कॉज इफेक्ट डायग्राम भी बोलते हैं और इशिकावा डायग्राम जापानीज में बोलते हैं इसको। It's help to identify all the potential cause and select the real best potential cause which contribute to the problem effect. दोस्तों ये जो है फिश बोन डायग्राम ये बहुत ही आइडेंटिफिकर है जो भी पोटेंशियल कॉज है। अगर मैं कुछ काम कर रहा हूँ वो किसकी वजह से हुआ है, क्यों हुआ है, तो ये वाला अगर फिश बोन डायग्राम बनाओगे तो आप इजीली आपको पता चल जाएगा कि किस कारण हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों ये क्या मैंने एग्जांपल ले रखा है, जैसे आप डाल सकते हो फिश बोन डायग्राम मैंने बना रखा है, एस ये फिश बोन का डायग्राम है। इस डायग्राम के आप इजीली पता कर सकते हो कि आपका कौन सा डिफेक्ट ज़्यादा आ रहा है, किसकी वजह से आ रहा है, क्यों आ रहा है। दोस्तों जनरली इसमें फोर एम यूज़ होता है, man, material, method and machine. इन चार वर्ष के वजह से ये आता है दोस्तों। फोर एम पे बहुत ही अच्छा एक वीडियो मैं फ्यूचर में बनाने वाला हूँ, तो Subscribe जरूर कर देना अगर वीडियो देखना चाहते हो। अगर आप चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊँ तो कमेंट भी मुझे एक बार ज़रूर कर देना, मैं भी अच्छा एक वीडियो, तो ताकि मुझे मोटिवेट मिले और भी वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँ। तो जैसे कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम भी इसको बोलते हैं, मैन की वजह से हुआ है, मशीन की वजह से हुआ, मटेरियल की वजह से, मेथड हुआ। तो क्वालिटी इंजीनियर क्या होता है दोस्तों, फिश बोन डायग्राम बनाता है, फिर वो देखता है कि ये जो प्रॉब्लम्स आ रही है किसकी वजह से आ रही है, मटेरियल की वजह से तो नहीं आ रहा। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था दोस्तों, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने आपको बताया होल। होल क्या होता है, होल एक कोई भी मटेरियल होता है उसके अंदर होल आ जाता है, किसकी वजह से आता है, मटेरियल की वजह से होल आते हैं। तो हम इसमें मैन का कुछ नहीं कर सकते, मैन की प्रॉब्लम नहीं है इसमें, किसकी प्रॉब्लम है, मटेरियल की प्रॉब्लम। तो हम जाके पहले मटेरियल पे काम करेंगे, कौन सा मटेरियल ओके वाला मटेरियल मंगाए ताकि ये होल वाला डिफेक्ट कंट्रोल हो जाए दोस्तों। फिर उसके बाद है histogram डायग्राम। दोस्तों histogram डायग्राम आपको इजीली पता ही होगा, मैथमेटिक्स में अगर आप पढ़ चुके हो मैथमेटिक्स हिस्टोग्राम बनाते हैं, इसमें क्या होता है, एक इस टाइम का एक ग्राफ होता है, इस ग्राफ हम डेटा कलेक्ट करके इस टाइप का एक ग्राफ बनाते हैं, उसको आपको इजीली पता चल जाता है ग्राफ से कि जैसे ग्यारह नंबर है तो इजीली ग्यारह नंबर है ज़्यादा, वो सबसे ज़्यादा डिफेक्ट आ रहा है, तो इस डिफेक्ट का हमें काम करना है। तो ये वाला हिस्टोग्राम बना के हम जान सकते हैं, फिशबोन डायग्राम बना के इजीली हम जान सकते हैं इसको कैसे वर्कआउट करना है। फिर दोस्तों इसके बाद आया है paretochart. दोस्तों Pareto chart, Pareto chart is help to narrow the problem area and priority signification problem to corrective measure. Priority principle on eighty twenty, it means that eighty percent of problem failure are cause twenty percent of the major cause factor. Pareto chart दोस्तों paretochart वही बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है। कोई भी डिफेक्ट हो रहा है उसको कंट्रोल करना है, ये पूरा डीपली जाके इसको पता लगाता है कि क्यों हुआ। दोस्तों इसमें एक एटी ट्वेंटी रूल दिया हुआ। दोस्तों एटी ट्वेंटी रूल का मतलब क्या दोस्तों, अस्सी परसेंट जो प्रॉब्लम है वो बीस परसेंट जो फेलियर है उसकी वजह से जनरेट होती है। तो हमें इससे पता चलता है कि हमें अस्सी परसेंट पे काम नहीं करना, जो बीस परसेंट जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है उस बीस परसेंट पे काम करना है दोस्तों। तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि बीस परसेंट जो काम हुआ है वो अस्सी परसेंट वजह से हुआ। तो पैरेटो चार्ट का यही है। तो पैरेटो चार्ट का दोस्तों ये मैंने एक डायग्राम बना रखा, पैरेटो चार्ट कैसा बनता है देखो, मैंने जो पहला जो लिया था चार्ट उसी का मैंने इसका बनाया हुआ है। वहाँ पे मैंने क्वालिटी लिखा है, क्वांटिटी लिखा है, यहाँ पे डिफेक्ट लिखा है और ग्राफ देख आप देखते हो ग्राफ यहाँ पे ऊपर जा रहा है पूरा का पूरा। तो इस हिसाब से हम पैरेटो चार्ट बनाते हो, इजीली आपको इससे पता चल जाता है कि कैसे इसको कंट्रोल करना है दोस्तों। फिर दोस्तों उसके बाद आता है control chart. दोस्तों control chart control chart ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये प्रॉब्लम सॉल्विंग में क्वालिटी डिपार्टमेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है। Control chart is also known as the S P C chart, sweater sweater chart. It is graphically present of the collecting information data and help to monitoring the process center or process behavior against the। दोस्तों ये control charts हम एक बनाते हैं, उससे हमें पता चल जाता है कि प्रोसेस कैसा चल रहा है। दोस्तों प्रोसेस से मेरा क्या मतलब है दोस्तों, जैसे कि आप कोई भी एक प्रोडक्ट बना रहे हो, उसमें पांच मैन पावर काम कर रही है, one two three line wise काम कर रही है दोस्तों। तो उसमें आप देख सकते हो अगर उसमें एक न्यू ऑपरेटर है <clears throat> दोस्तों, तो जो न्यू ऑपरेटर है वो काम थोड़ा स्लो करेगा और गलत भी कर सकता है। तो हम उसको क्या करेंगे, जैसे कि मैंने एक control chart का डायग्राम बनाया दोस्तों, जैसे कि आप सब दोस्तों, तो मैंने एक मिडल लेयर बनाई हुई है और ऊपर मैंने एवरेज ग्रुप रखा है, नीचे ग्रुप रखा है। तो ये जो ग्राफ जा रहा है दोस्तों, इस ग्राफ से आप इजीली रीड कर सकते हो कि control chart से कैसे रीड किया जा सकता है। फिर दोस्तों जो आता है वो आता है स्कैटरिंग डायग्राम। दोस्तों दोस्तों स्कैटरिंग डायग्राम स्कैटरिंग डायग्राम में दोस्तों क्या होता है, एक बहुत ही इजीली, और scattering diagram also known as a correction chart. Scattering plot and scattering graph is a scattering graph is used for the find out the relation between two variable. In the other word it show the relationship between two sets of the numerical data and दोस्तों तो दोस्तों ये भी एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है। जैसे दोस्तों आप जान सकते हो कि स्कैटरिंग डायग्राम को मैंने ग्राफ बना रखा है, डिपेंडेंट वेरिएबल, स्पीड और वेरिएशन और स्पीड। अगर आपका ग्राफ स्ट्रेट जा रहा है तो इसको ये वाला मेथड से भी आप कंट्रोल कर सकते हो, प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। और स्कैटरिंग डायग्राम। तो दोस्तों ये हो गया हमारा सेवन क्यूसी टूल, और उसका थोड़ा मैंने ब्रीफली आपको बता दिया था, आपको आपको कभी इंटरव्यू देने जाओ तो आप उसको बोल सके। तो इजीली आपको सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है fish bone fish bone diagram sorry fish bone diagram पूछा जाता है, उसको आपको ईजिली करना है दोस्तों। फिर हम जहाँ पहुँचते हैं why do we need seven Q C tool. देखो दोस्तों सेवन क्यूसी टूल की हमें क्या ज़रूरत है, तो दोस्तों सबसे पहले हम दे, देख सकते हो problem solving, making decision and judgement. तो क्वालिटी इंजीनियर के लिए सबसे पहले जो आता है वो आता है डिसीजन लेना। डिसीजन से मेरा मतलब है अगर कोई पार्ट बन रहा है ओके है नहीं ओके, डिसीजन देने वाला प्रोडक्शन वाले को अलाउड नहीं है कि पार्ट ओके या not okay, only quality engineer ही बता सकता है आपको दोस्तों पार्ट ओके है कि नहीं है। तो ये वाले जो सारे के सारे पॉइंट है दोस्तों, अगर इसका ये वाला प्रेजेंटेशन आपको चाहिए तो मैं लास्ट तक बने रहिए, मैं आपको बताता हूँ इसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। अगर आपको ये डाउनलोड करना है ये पीपीटी पूरा का पूरा, तो मैं आपको प्रोसेस बताऊँगा कैसे आप डाउनलोड कर सकते हो। ईजिली आप अच्छे से डाउनलोड कर सकते हो और पढ़ भी सकते हो दोस्तों। दोस्तों ये के सारे सारे बेनिफिट है, आप देख सकते हो। Problem solving for process measurement control, ये सारे के सारे प्रॉब्लम ये सेवन क्यूसी टूल के बेनिफिट। वो दोस्तों ये है सारे सेवन। सबसे लास्ट जो टॉपिक है वो है हमारा सेवन क्यूसी टूल न्यू, जो मैंने दोस्तों आपको बताया, जो जो न्यू कुछ टूल्स आए हैं अभी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, ऑफिशियल अभी नहीं हुआ, पर इस पर वर्कआउट भी चल रहा है। तो ये वाले भी टीम भी बहुत ही जल्दी यूज़ होने वाले हैं सेवन क्यूसी टूल के अंदर। Affinity diagram, T diagram, relation diagram, matrix diagram, matrix data analyse and arrow diagram, ये न्यू टूल सेवन क्यूसी में ऐड हुए दोस्तों। अगर दोस्तों अगर आपको अगर फ्यूचर में अच्छे वीडियो चाहिए जैसे कि lean manufacturing tools, kaizen process, lean principle measure, बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो डालने वाला हूँ, तो Subscribe जरूर करना हमारे चैनल को। दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ Subscribe जरूर करना और बेल आइकन क्लिक जरूर करना ताकि और भी अच्छे वीडियो मैं आपके लाता रहूँ। दोस्तों धन्यवाद दोस्तों।